सबी वाईयों को नमस्कार सबी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल यादव डेरी फार्म पे यादव डेरी फार्म रेगुलर अच्छे पसू दिखाने का एक प्रियास और सोशल मीडिया के जरियों जो हमारे पसू पालक गाउं गाउं घूम के पसू के एक तलास रहती थी उसको हमने कहीं ने कहीं खतम करने का जो प्रियास क्योंकि हम चाहते हैं कि घर बैटे उन्हें अच्छी क्वालेटी का उत्तम दर्जे का पसू देखने को मिले और वो डारेक्ट जिस ओनर के पास पसू है वहाँ जाएं और अच्छा पसू अपना देख के जाच के लें उसी प्रियास में आज की वीडियो हम लेके आ रहे हैं आपके अपने फारम यादव डेरी फार्म सबसे पहले जो भाई नए जुड़े हैं मैं बताना चाहूँगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें साथ में बैल आइकन प्रेस करें ताकि इन फ्योचर हम जो भी निव वीडियो डाले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और जो भाई फेस्बुक पेज पर देख पा रहे हैं वो पेज को भी लाइक करें ताकि वहां भी वीडियो मिलती रहे हैं आज हम अपने फार्म का सबसे पहले एड्रेस बताना चाहेंगे काफी भाई फोन कॉल करके दोहराते हैं तो प्लीज आप ध्यान से सुनिए आज की वीडियो लेके आ रहे हैं हमारा परियास जायज से जायज रेटों के पसू हम परवाइड करवाएं और हमारे पास पसू खरीदने से पहले आप अल ओवर हर्याना रेट और क्वालिटी देखके जरूर आएं और अभी जो कैमरे के सामने आप पसू दंदेख पा रहे हैं ब्यात दूसरा है एक बार मि क्वालेटी की बहुती शांदार क्वालेटी अगर काफी महानु भाव जो अच्छे अच्छे पसू शिरफ देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े हैं तो जोटी में माइनस पॉइंट हो तो जरूर बताना बिल्कुल छोटे सींग की फुल साइज की साइध हमारे फार्म पे हाइट के मामले में चुनिंदा बैस हम इसको कहेंगे बहुती शांदार अडर की क्वालेटी अभी तकरीबन 17-18 दिन की ब्याई हुई है साथ में फीमेल काफ है और मोक्के पे हम जहां से खरीदी है 17 लीटर दूद नाप के हम खरीद के लेके आये हैं लेकिन अभी से खरीदी है वहाँ पे टीन का जो फार्म था उसके कारण थोड़ी रैडनेस इसने दिखा रखे लेकिन दिरे दिरे जब बार बार एक चीज कहते हैं कि जो पत्थर का सैड है टीन का वो ना बनाए क्योंकि उससे पसों में रैडनेस जरूर आती है तो एक क्वालेटी बैट वन तो बिल्कुल चोटे सिंग की फुल साइज की जो एक पसू रखना चाते हैं और अच्छा पसू रखना चाते हैं जो भाई घर के लिए खरीदना चाते हैं इस तरह की जोटी अगले ब्यात में अच्छी तरह फुल केर होगी तो मैं कहूंगा कि और भी शांदार बनेगी बिल्कुल जो साइज है वो बहुत ही अच्छा पतली चमडी सिंगल हडी सिंगल हडी की बैस ज्यादा दूद देने में सक्सा मानी गई हैं एक जहां से हमने खरीदिया उस बाई ने कटडी को दूद बहुत कम पिलाया क्योंकि उनका दूद बेचने का काम था तो क कैमरे के सामने देख पा रहे हैं दूसरे ब्यात की क्योंकि हम जायज रेटों की बात कर रहे हैं रेट वीडियो में इसलिए नहीं बताते नजदीक के वापारी जो या किसान है उनसे खरीदते हैं और जो मार्जन होता है उस पर थोड़ा एतराज हो जाता है दो बारा बहुत ही बहतरीन चुवाई की फुल गारंटी दोनों बहसें जो वीडियो में देख पा रहे हैं अधर स्टेट काफी बाई नहीं आ पाती तो चुवाई की फुल गारंटी है और गारंटी उसी पसु की लेते हैं जो बिल्कुल सौफ्ट चुवाई हो चर्रा ना हो मिलकिंग करनी पड़ती है और हम प्रियास कर रहे हैं उत्तम दर्जे का पसु आपको परवाईड करवाने के लिए उसी में ये दूसरे ब्यात की छेदा जोटी साइज बहुत ही अच्छा और सायद हम जिन रेटों में इसको परवाईड करवाएंगे कोई पसु पालक जो व्यपारिक वरग के भाई है वो भी खरीद सकते है लेकिन रेट ओपन प्लीज जो भाई बोलते है रेट नहीं बताते तो रेट इसी लिए नहीं बताते जो भी मार्जन लेते हैं उसके बाद में एक व्यपारिक वरग का जो कारण है कि वो अगर पांश दस जार रुपए एक बैस पे कमा भी लेता है तो अगली बार ये बोलते है कि उसमें तो आपको 10 बची तो अगला पसु महंगा मिलता है तो पीट पुठा काफी अच्छा हाइट लेंद काफी अच्छी सिंग सरीर पे बिल्कुल जमता हुआ और 15-16 किलो दूद खुला निकाल देगी दूसरे ब्यात की हैं दोनों इसके साथ भी फीमेल काफ है तो जो बाई वीडियो देख रहे हैं कोमेंट्स में जरूर बताना आपको हमारा ये मुर्रा का पसु दन कैसा लगा एक परियास जिसमें हम अच्छा पसु दिखाना चाते हैं और आप जो वीडियो को पसंद कर रहे हैं व उसके लिए हम धन्यवाद करते हैं और आने वाले टाइम में रेगुलर आपको वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा परवाइड करवाएंगे ताके आपको अच्छा पसु सेलेक्शन करने का मौका मिले तो इसके साथ में जो नननी सी फीमेल काफ देख पा रहे हैं पांच जिन की जिस ओनर से हमने खरीद दी है वाँ से इसको बताया गया लेकिन हम बताना चाहेंगे हो सकता है एक दो दिन उपर निचे भी हो तो सभी बाई जो वीडियो देख पा रहे हैं अगर कोई खरीदना चाहता है तो मेरा मोबाइल नंबर रेगुलर चल रहा है सभी को त्यादव की तरब से नमस्कार सत्सरीकाल राम राम सलाम